elizabeth Holmes. Elizabeth Holmes जन्म 3 फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुई, एक अमेरिकी व्यापारिका हैं और पूर्व Theranos नामक स्वास्थ्य तकनीक कंपनी की पूर्व सीईओ हैं। उन्होंने अपने दावों के लिए प्रसिद्धि प्राप्त की थी कि उन्होंने एक क्रांतिकारी रक्त परीक्षण प्रौद्योगिकी विकसित की है। Holmes ने 19 साल की आयु में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी छोड़ दी थी ताकि 2003 में Theranos की स्थापना कर सकें। Holmes और Theranos को व्यापक मीडिया कवरेज मिली और विस्तृत निवेशों को आकर्षित किया, जिसके परिणामस्वरूप उसकी मूल्यांकन मानचित्र अपने शीर्ष पर लगभग 90 अरब डॉलर तक पहुंच गई। कंपनी ने दावा किया कि उन्होंने एडिसन नामक एक उपकरण विकसित किया है, जिसमें कुछ बूंद रक्त का उपयोग करके विभिन्न परीक्षणों को करने की क्षमता होती है। हालांकि बाद में पता चला कि Theranos की प्रौद्योगिकी विज्ञापन के अनुसार काम नहीं कर रही थी और कंपनी ने निवेशकों और रोगियों को अपनी उपकरणों की क्षमताओं के बारे में गुमराह किया। 2015 में द वॉल स्ट्रीट जर्नल द्वारा प्रकाशित किए गए एक जांचार्थ लेखों की एक श्रृंखला ने Theranos के दावों और प्रथाओं पर गंभीर संदेह उठाए। बाद के निदेशालयीन जांचों में संयुक्त राज्य खाद्य और औषधि प्रशासन एफडीए और केंद्रीय मेडिकेयर और मेडिकेड सेवाएं सीएमएस सहित नियामक एजेंसियों ने Theranos की परिचालन में कई उल्लंघनों और कमियों का पता लगाया। इन जांचों के परिणामस्वरूप कंपनी की पतन का सामर्थ्य मिला। 2018 में प्रतिभूति और विनिमय आयोग सेक ने Holmes और पूर्व Theranos अध्यक्ष Ramesh "Sunny" Balwani के खिलाफ विशाल धोखाधड़ी के आरोप लगाए। उन्हें यह आरोप लगाया गया कि उन्होंने Theranos की प्रौद्योगिकी, वित्तीय प्रदर्शन और व्यापारिक साझेदारियों के बारे में झूठे दावे और गड़बड़ी भरे बयानों के माध्यम से निवेशकों से सात अरब डॉलर से अधिक का धन जुटाया। Holmes ने सेक के साथ समझौता किया, जिसमें उन्होंने एक जुर्माना देने की सहमति दी। Theranos के नियंत्रण को छोड़ा और एक सार्वजनिक कंपनी के अधिकारी या निदेशक के रूप में 10 साल के लिए कार्य करने से प्रतिबंधित कर दिया गया। 2021 में अमेरिका में elizabeth होल्म्स को तत्परता पूर्व में वायर धोखाधड़ी और धोखाधड़ी की साजिश के आरोप में उच्च प्रोफाइल आपराधिक मुकदमे में लाया गया। मुकदमा 2021 के अगस्त में शुरू हुआ और 2022 में समाप्त हुआ। 2023 के मार्च में एक संघीय जूरी ने Holmes को धोखाधड़ी के कई आरोपों में दोषी करार दिया। elizabeth होल्म्स अपने स्टार्टअप Theranos के केंद्र में रक्त परीक्षण घोटाले के लिए 11 साल की सजा शुरू करने के लिए इस सप्ताह जेल में रिपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। elizabeth होल्म्स का मामला व्यापक मीडिया की ध्यान आकर्षित कर चुका है और यह Theranos के उदय और पतन और कंपनी की गतिविधियों में उनकी भूमिका के बारे में विचार करने वाली डॉक्यूमेंट्री और पुस्तकों का विषय रहा है। उनकी कहानी ने भी कॉरपोरेट नैतिकता, नियामक पर्यवेक्षण और स्टार्टअप दुनिया में हायप और धोखेबाजी के जोखिमों पर सवाल उठाए हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
elizabeth Holmes. Elizabeth Holmes जन्म तीन फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुई, एक अमेरिकी व्यापारी।
इस तरह की और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।